परभाव अपनाया बड़ा किया पाला पोसा रखा उसके बाद वो अपनी रास्ते नप लिये लेकिन हमने कभी किसी का तिरस्कार नहीं किया किसी का अपमान नहीं किया और आज भी जब अर्क निश से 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 तालीस में जब देश आजाद हुआ था तो वाकाइदा जो बड़बारे का समझोता हुआ और बिटिस पार्लेमेंट जो एक्ट पारित किया था उसमें साफ लिखा हुआ था कि हिंदूों के लिए हिंदुस्तान, मुसल्मानों के लिए पाकिस्तान अब फिर समस्या तो यही है नो, समस्या तो यही है, इस देश सो मुशल्मान भी है मैं अभी भी कह रहा हूँ, सारे मुसल्मानों को उस समय माच चला जाना चाहिए बड़बारे के साब से लेकिन नहीं के यह हिंदूों की सहर देता है, इसलिए हम नोंको स्विकार किया लेकिन इसका मतलब यह तो नहीं कि भारतमान तकी जैवे नहीं बोलेंगे